जैहिन जैभरत सातिओ आ चुके हैं एक और जबर्दस्त नई वीडियो के साथ और ये जो वीडियो है आप सभी के लिए बहुत ही बेस्ट होने वाली है सातिओ कौन से वीडियो आई है आप सभी के लिए देखे राजस्तान मेगा जो फेर 2023 यानि राजस्तान रोजगार मेला भरती कहां कहां हो चुकी भरती हैं सातियों बहुत लोग ऐसे हैं जिनको पता नहीं है कि सर हमारे जिले की हो चुकी है क्या रोजगार मेला हमारे जिले की हो चुकी है क्या रोजगार मेला तो इन्स सभी की जानकरी आज हम आपको देने वाले हैं कि भी कौन कौन से जिले में आपका यह जो रोजगार मिला है यह हो चुका है और कौन कौन में होगा वो आपके लिए वीडियो बना दी जाएगी आप सभी को पता है कि जैसे रोजगार नए मिला आता है नई भरती आती है तो आपके साथ share कर दी जाती है तो आपज वीडियो में बने रहेगा और ततपर रहेगा देखते रहेगा कि हमारे इस जिले में ये जो रोजगार भरती है ये मिला है ये हो चुका है जैहिंद वंदे मातरम। प्यारे साथियों बहुत कमेंट आ रहे हैं आपके सर हमारे जिले की आएगी क्या सर हमारी होतों नहीं गई हमारी निकर तो नहीं गई सर तो बिलकुल आज केलियर कर देंगे जितने भी जिलों की जो रोजगार मेले हैं वो हो चुके हैं उन सब के ल थी वो भी बताते रहेंगे शाह सार तो तुम नाम वोनेन लिफता हूं फटाँ कॉरत आजी लिखिये जी उदेपूर की उदेपूर का होचुका है साथियो ध्यान से देखिए कैऻ का है इसके लिखिये पांस तारीक पहले मैने को ही हो चुका है यह बिल्कुल यानि कि पांच जनवरी को ही किलियर हो चुका है यह जो भरती है आपे हो चुकी है रोजगार में ला उद्यपुर का कंप्लीट हो चुका है आगे आएगा तब बता देगा यहां पिर दो अजार तेईस लिख दो ताकि इनको पता चलेगी भी हा किसरा मैना मार्च यह राजस्तान रोजगार मेना आपकी सोच रहे हो कि भरतपुर की कब आएगी तो भइ देखिए यहां पे निकल चुकी है बरतपुर का जो रोजगार मेना है वो हो चुका है हो चुका है अगला देखिए अगला लिखिए अजमेर का लिख लिए अगला अजमेर का हाँ बिलकुल अजमेर अजमेर का भी आपका हो चुका है रोजगार मेला इसकी तारीक थी 21 चोथा मेना दोजार तेइस 21 चोथा मेना अज मेर की हो चुकी है साथियो आपके रोजगार मेला यहां पे complete हो चुका है 21 अपरेल को जी बिल्कुल 21 अपरेल को इसकी last date थी बिल्कुल अगला लिखिये वही बांसवाडा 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 का जो तारीख था वो था 28 अपरेल जार कर रहे हो बांस वाड़ा की आएगी तो बांस वाड़ा की तो निकल चुकी है दोस्तों इसलिए आप इसकी टेंशन सोड़ी है अगला जो निकले उसका ध्यान दखना अगला लिखिये वह सवाई मादोपुर की सवाई मादोपुर बिलकुल बताओ सवाई मादोपुर थ तेरह तारीक पाँचवा महिना यानि तेरह महिन तेरह महिन को इसकी जो डेट है वो जा चुकी है साथूँ, ये तेरह है ध्यान से देर लो सवाई मादो पूर की 17 महईचा की 18 महिन को निकल चुकी है दोस्तों रोजगार मेला हो चुका है यहां पर सवाई वातवपुर में बिल्कुल अगला लिखिये जी जोधवुर का जोधवुर जोधवुर का था भाई लाश डेट 24 मई जोधवुर की थी 24 मई यानि किसकी जो last डेट थी 24 मई थी 24 मई को ये जोधवुर में भी बिल्कुल अब आगे जब होगा तो सुचना दे दी जाएगी अब भई आगे लिखिए दोसा की दोसा की लिखिए जी अरे दोसा वाले तो बहुत कमेंट कर रहे थे किसे रहा हमारी कब आएगी पिल्कुल भई इनकी भी जा चुकी है दोसा की लिखिए 21 जून चैब की कब आएगी तो देखो साथी दोसा की जा चुकी है तुम्हारी बिल्कुल भई दोसा की जा चुकी है आप इंतजार मत करिएगा कभी आप इसके इंतजार में रहो की सर्थ दोसा की कब आएगी आगे जाएगी तो सूचना दे दी जाएगी तो सूचना दे दी जाएगी बिल्वारा की भी ये भी आपकी हो चुकी है इसमें भी रोजगार मेला दो था वो निकल चुका है आगे देखिए अगला कोटा देखिए कोटा का लिखिए 28 जून बिल्कुल जो राजस्तान रोजगार मेला था वही इंतजार में थे कोटा की कब आएगी कोटा की निकल चुकी है अगला लिख लिजे अगला बचा है इनका राज सम्मंद राज सम्मंद की भई देखे ग्यारा जुलाई थी लाश्ट डेट राज सम्मंद की भी निकल चुकी है दोस्तों ग्यारा जुलाई ग्यारा जुलाई थी ग्यारा जुलाई को तुम्हारी राज सम्मंद की जो है रोजगार मेला जिसमें कम्परियों में आपको जोइनिंग दिया था हमने बिल्कुल 21 जुलाई को जा चुकी है 21 जुलाई को और सीकर के लिए अभी अभी हमें वीडियो डाली थी आपको पता हो कि वह सीकर की कि वह स्टेडियम था एक हाँ स्टेडियम था स्टेडियम में थी इसकी रोजगार में लिया अब भई देखे इन जिलों की इन जिलों की तो हो चुकी है, इन जिलों की तो हो चुकी है, इसमें कमपनियां हिस्सा लेती हैं, बिल्कुल, दसवी, बारवी, आई, टी, आई, इसनात को तर जितने भी पड़े लिखे हैं, जो भी ट्रेड है आपके पास अनुभाव हो या ना हो, ना हो, सीक्तर हो तो भी चलेगा, नए हो, फ्रेशन हो तो भी चलेगा, इसमें रजिस्ट्रेशन होता है साथियों, जहां पे आपको इस्तान दिया रहता है, बिल्कुल, जैसे सीकर में होता तो एक स्टेडियम था, ऐसे कोई स्कूल में लगाते हैं तो उसका, आपको वहां पे इस्तान भी देंगे, समय है, रहता है तुमारा लो बजे से, श्याम को चार बजे तक, बिल्कुल, और वहीं पे जाना पड़ता है आपको ठेट, ठेट पोंचना पड़ता है इस्तान पे, जिस जिले में भरती रहती है, उस जबे, बिल्कुल, और उसमें तारीख भी द रजिस्ट्रेशन हो जाता है, वहीं पे क्या होता है, आपका रजिस्ट्रेशन होता है, निसुलक, कोई पैसे नहीं लगते हैं, निसुलक होता है, और वहीं पे आपको जोईनिंग दे दी जाता है, वहीं पर आपको डिसाइट कर दिया जाता है, बिल्कुल, लगोगे है य को उनको जाना चाहिए जाना चाहिए और आपके साथ सेर कर देंगे जैसे ही जिले की आएगी आप इनकीटा नहीं सकते हैं अगली साल आएगी तब हम आपके साथ share करेंगे वह सकता है पहले भी आजाएंगे पहले भी निकाल दें भई हो सकता है कमी हो तो जो अब बच रही है जिले उनकी हम आपके साथ share कर देंगे तो tension लेने की कोई आप सकता नहीं है और वैसे भी हम जो भी भारत में जितने भी भट्टे निकलती है वो सब भी आपके सा कि हैं कि ह스트 vice जिलै के भी जा सुकी है तो इस तरे से इस वीडियो को share कर देना अपने दोस्तों के साथ ठीक है और इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो फटा-फटा-फटाचे लाइक कर देना चैनल पर नहीं जुड़े ठीक है तो फिर मिलेंगे आपको एक और नाई भरती के साथ तब तक के लिए सबी प्यारे साथियों को जया हिंद जया भारत